Hello friends, welcome to Sonisvision legal channel. आज मैं आपको बताऊंगा कैसे मार्केट में singers को, राइटर्स को, परफॉर्मर्स को एक्सप्लॉइट किया जाता है बाय बिग लेबल्स। देखो मार्केट के अंदर क्या है, जो singers होते हैं, परफॉर्मर्स होते हैं ना, इनको पैनी मिलती है रॉयल्टी के फॉर्म में, और जो बड़े-बड़े लेबल्स होते हैं वो सारे बड़ा पैसा उठा के ले जाते हैं, क्योंकि singers को, आर्टिस्ट को, राइटर्स को पता ही नहीं होता कॉपीराइट के बारे में। सबसे बड़ी दिक्कत उनके साथ ये है, ना ही उनको पता होता है कि परफॉर्मेंस राइट्स क्या होते हैं। अब बड़े लेबल्स को पता है कि कौन सा गाना चलेगा, कैसे चलेगा और हम इससे कितना पैसा लॉन्ग टर्म में बना सकते हैं। दिलजीत दोसांझ जब मार्केट में आया था तब कोई पैसा लगाने को तैयार नहीं था, कहीं से उसको इन्वेस्टर मिला जिसके बलबूते पे वो आगे चल पाया। बट शुरुआत में दिलजीत को भी पैसा बहुत कम मिला था। लेटर ऑन जब उसका एक बड़ा ब्रांड बन गया, आज वो खुद के नाम से डायरेक्टली टिकट बेच सकता है, सॉन्ग्स को लॉन्च कर सकता है, क्योंकि इतना पैसा उसके पास आ गया है। अब देखिए, इसी के चलते कॉपीराइट एक्ट में 2012 में अमेंडमेंट आए, चेंजेस आए, जिसके अंदर कहा गया कि जो ओरिजिनल वर्क होता है ना, वो राइटर के पास ही रहेगा, जो सिंगर है, जो परफॉर्मर है, उन्हीं के पास रहेगा। अगर किसी को उस सॉन्ग का रेमिक्स भी बनाना है, चाहे वो फिर लेबल ही क्यों ना हो, उनको जाके जो सिंगर था, राइटर था, जिसने गाना लिखा था, गाया था, उसकी पहले परमिशन लेनी पड़ेगी जिसके पास कॉपीराइट है। अगर लेबल परमिशन नहीं लेता है तो जो लेबल्स हैं बड़े-बड़े या नए-नए प्रोड्यूसर्स हैं, वो इस गाने का रेमिक्स भी मार्केट के अंदर लॉन्च नहीं कर सकते हैं। एक फेमस केस भी हुआ था मसकली 2 को लेके, उसमें क्या हुआ था, इसको कंपोज किया था तनिष्क बागची ने, अब गाया और लिखा किसने था, इसका ओरिजिनल क्रिएटर था मिस्टर ए आर रमन। अब उन्होंने क्या करा, किसी और को ये सॉन्ग दे दिया टी सीरीज को कि आप इसका रेमिक्स बना लो, जबकि ओरिजिनल सॉन्ग किसी और ने गाया था, ए आर रमन ने। टी सीरीज ने जैसे इसका रेमिक्स बनाया, उसको मार्केट में रीलॉन्च करा, तब ए आर रमन ने इसके ऊपर केस फाइल करा, ऑब्जेक्शन को रेज करा और उन्होंने कहा कि मैं इसका फर्स्ट कंपोजर हूँ, फर्स्ट क्रिएटर हूँ, फर्स्ट राइटर हूँ, मैंने इस सॉन्ग को क्रिएट करा है, without my consent you can't recreate this song. Abhay Deol ने भी एक अवार्ड शो में यही शोकेस करने की कोशिश की थी कि वह एक अवार्ड शो में आए, वहाँ पे उनकी आँख काली थी। लोगों ने जब उसको देखा तब उन्होंने मीडिया में आकर कहा कि टी सीरीज मेरा exploitation कर रहा है, मुझे गाना रिलीज़ करना है, मेरी एक मूवी है वन बाय टू करके, उसके गाने रिलीज़ नहीं होने दे रहे, उस मूवी को रिलीज़ नहीं होने दे रहा बाय टी सीरीज। क्यों? क्योंकि बड़े लेबल्स मेरे से सारे राइट्स चाहते हैं, सॉन्ग्स के 100% रॉयल्टी चाहते हैं, जो कि मैं देने को रेडी नहीं हूँ। जो एग्रीमेंट ये मेरे से साइन करवाना चाहते हैं वो टोटली इनलीगल है और अगेंस्ट द लॉ है। वो एग्रीमेंट आज तक मीडिया के सामने नहीं आया और इसी के चलते अभय देओल ने एक फेसबुक पोस्ट भी लिखा जहां पर उन्होंने पूरे टी सीरीज की टीम को टैग करा। टी सीरीज ने लेटर ऑन अपने डिफेंस में कहा कि हम अभय देओल से डायरेक्टली डील नहीं कर रहे हैं, हम वियाकॉम 18 से डायरेक्टली डील कर रहे हैं एंड वियाकॉम 18 अभय देओल से डील कर रहा है। आज तक ये एग्रीमेंट कभी भी टीवी के सामने नहीं आया जो टी सीरीज अभय देओल से साइन करवाना चाहते थे, जैसा कि अभय देओल का कहना था।
सोनू निगम का भी यही कहना है कि सलमान खान ने अरिजीत सिंह को उसी का गाना गाने से शो में एक बार रोक दिया और काफ़ी सारे सिंगर्स को ये गाना नहीं गाने देते हैं। प्लस जो न्यू सिंगर्स होते हैं जिन्होंने खुद गाना लिखा होता है, बड़े लेबल्स उनसे एग्रीमेंट साइन करवाते हैं और पूरी रॉयल्टी अपने पास रख लेते हैं। सोनू निगम ने भी इसको लेके बहुत बार इंडस्ट्री में पॉइंट को रेस करा है। कुछ कंट्रोवर्सी ये भी कहती है कि सिद्धू मूसेवाले का मर्डर इसलिए हुआ था क्योंकि उन्होंने बड़े लेबल्स को रॉयल्टी देने से मना कर दिया था, अपने सॉन्ग्स ट्रांसफर करने से मना कर दिया था। बड़े बड़े सिंगर्स जैसे मिल्खा सिंह, इनका भी काफ़ी एक्सटॉर्शन हुआ, हनी सिंह का भी हुआ, काफ़ी सारे एक्सटॉर्शन के कॉल इनको आए। टी सीरीज के ओनर गुलशन कुमार का भी मर्डर इसलिए करा गया था क्योंकि वो इंडस्ट्री में बहुत तेजी से आगे चल रहे थे। 500 करोड़ की नेटवर्थ उन्होंने बहुत छोटे टाइम में हासिल कर ली थी और उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी इतनी बढ़िया थी कि जो बाकी मार्केट के प्लेयर्स थे उनका मार्केट से आउट होने का टाइम आ गया था, पैसे ही नहीं कमा पा रहे थे। उसी चक्कर में उन्होंने गैंग्स को बुक करा और गुलशन कुमार का मर्डर करवा दिया। देखिए, इनका मर्डर आज भी रहस्यमय तरीके से हुआ था, किसी को नहीं पता उसके पीछे एग्जैक्ट रीज़न क्या है, बट ये रीज़न निकल कर आ रहा है कि इन्होंने बहुत सारा पैसा कमाया था, जिसके चलते जो कंपटीशन थे वो बिल्कुल डाउन हो चुका था, खत्म होने की कगार पे, बर्बाद होने की कगार पे आ चुका था। उसी के चलते उन लोगों ने गुलशन कुमार का मर्डर करवा दिया। देखिए, बहुत सारे सिंगर्स के साथ दिक्कत आती है जो मार्केट के अंदर एंट्री लेते हैं, पहले पैसा कौन लगाएगा, दूसरा रॉयल्टी किसके पास रहेगी। अगर आप एक सिंगर हैं, आप अपने सॉन्ग का कॉपीराइट लो, चार पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्चा नहीं आता है एक सॉन्ग का कॉपीराइट लेने में। एक बार आपका गाना चल गया, मार्केट में आपको ईजिली अच्छे इन्वेस्टर्स मिल जाएंगे। शुरुआत में जो इन्वेस्टर्स आपको मिलते हैं, कॉपीराइट अपने पास रखो, उनसे एग्रीमेंट करो रॉयल्टी बेसिस के ऊपर कि भैया आप पैसा लगा रहे हो, ये रॉयल्टी पार्ट आप रख लो, ना कि जब सामने वाला पैसा लगा रहा है तो आपने जो सॉन्ग का कॉपीराइट है, लिरिक्स का कॉपीराइट है, उसी के नाम रजिस्टर्ड करवा दिया। और काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, लोकल रजिस्ट्री करवा लेते हैं, मतलब नोटरी की सील लगवा लेंगे, वो इतनी वैलिड नहीं होती है। आपको दिल्ली में कॉपीराइट ऑफिस है, उसकी प्रॉपर वेबसाइट है। अगर आपको कॉपीराइट के बारे में नहीं पता, कॉपीराइट के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियो चैनल के ऊपर बनाई है, जाके चेकआउट करो, उससे आपको आइडिया लगेगा। और देखो, एक्सटॉर्शन आज भी हिंदुस्तान के अंदर इनलीगल है। आपको एक तो अपनी सारी कॉल रिकॉर्डिंग्स ऑन रखनी है, वीडियो रिकॉर्डिंग्स कर सकते हो अगर सामने से कोई आपको एक्सटॉर्शन कर रहा है, फ़ोन पे कर रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग करो। अपनी लोकेशन को हमेशा ट्रेस पे रखो, ऑन पे रखो। साथ साथ अपने घर में सीसीटीवी कैमरे लगाओ। और जब भी आपके साथ एक्सटॉर्शन का केस हो, कुछ भी गलत हो, एज सुन एज पॉसिबल आप पुलिस को रिपोर्ट करो। और वही मैं आपको कह रहा हूँ, कॉपीराइट अगर आपके पास है, सारे डॉक्यूमेंट आपके पास है, फिर आपको लीगली कोई दिक्कत नहीं दे सकता है। बट अगर आपके पास कॉपीराइट नहीं है, कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो आप कोर्ट के अंदर जाके केस फाइल नहीं कर सकते फॉर रॉयल्टी। बड़े बड़े लेवल्स में नाम नहीं लूँगा, काफ़ी दिक्कत आती है छोटे मोटे सिंगर्स को, क्योंकि उनको प्रॉपर रॉयल्टी नहीं मिल पाती है। तो ये आपके हक की बात है, क्योंकि देखो आप दिन रात मेहनत करते हो, लिरिक्स सोचते हो, गाना गाते हो, बहुत टाइम लगता है, मैं अंडरस्टैंड करता हूँ कंप्लीटली। तो आपका ही हक बनता है रॉयल्टी के ऊपर। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक करके जाइए, और अगर आपके मन में डाउट है रिगार्डिंग टू कॉपीराइट, कुछ भी कॉपीराइट के रिगार्डिंग, कमेंट सेक्शन ओपन है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, हम लोग सपोर्ट दिया, उसके लिए धन्यवाद।